C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पाठ दो। क्या है लंबा, क्या है गोल?
पृष्ठ दस। अपने आसपास देखो।
विद्या दीदी ने सभी बच्चों को गोला बनाकर बैठने के लिए कहा।
यहाँ पर एक चित्र बना हुआ है। इस चित्र में विद्या दीदी और बहुत से बच्चे दिखाई दे रहे हैं। विद्या दीदी बोली,
क्या है लंबा, क्या है गोल? आस पास देख जल्दी बोल।
तभी एक बच्ची कहती है।
देखो देखो, मेरा पेंसिल बॉक्स है लंबा, मेरी चूड़ी है गोल। क्या है लंबा, क्या है गोल? आस पास देख जल्दी बोल।
और इसके बाद वहीं बैठा एक बच्चा बोलता है,
देखो देखो, मेरी टांगे हैं लंबी, मेरा चेहरा है गोल।
ये खेल बच्चों के साथ कक्षा में खेलें। बच्चों को लंबाई एवं गोलाई के आधार पर दो-दो वस्तुओं के नाम बताने के लिए कहें। हर बार नई वस्तुओं का नाम लेना है, दोहराना नहीं है। बच्चे वस्तुओं के एक ही आयाम की ओर ध्यान देकर भी उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। जैसे कोई गिलास को लंबा और कोई अन्य बच्चा उसे गोल कह सकता है। दोनों तरह के उत्तरों को तर्क के आधार पर सही माना जाए। बच्चों को अपने वर्गीकरण का तर्क देने के लिए कहें। पृष्ठ ग्यारह।
सोचो और करो। क। गोल वस्तुओं को गोले में और लंबी वस्तुओं को चौकोर में बनाइए।
इस पृष्ठ पर दो आकार बनाए गए हैं। पहला आकार गोल है, जिसमें आपको गोल वस्तुओं को बनाना है और एक चौकोर डिब्बा बनाया हुआ है, जिसमें लंबी वस्तुओं को बनाना है। गोल आकार में एक खेलने की गेंद और रोटी दी हुई है। वहीं चौकोर आकार के डिब्बे में एक पीने के पानी की बोतल और एक पेंसिल बॉक्स बनाया गया है। पृष्ठ बारह।
ख। एक जैसी दिखने वाली वस्तुओं के जोड़े बनाइए।
यहाँ पर दस चित्र दिए गए हैं। आपको एक जैसी दिखने वाली वस्तुओं के जोड़े बनाने हैं। ये चित्र हैं ड्रम, फुटबॉल, डिब्बा, पूड़ी, टोपी और दूसरी ओर रोटी, चपटा डिब्बा, मोमबत्ती, कागज़ का कोन और गेंद दिए गए हैं।
ग गेंद जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। तरबूज, पीने के पानी की बोतल, पेंसिल बॉक्स और आइसक्रीम कोन। आपको गेंद जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाना है। पृष्ठ तेरह।
घ टोपी जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर चार वस्तुएँ दी गई हैं। पहला, कागज़ का कोन, दूसरी मोमबत्ती, तीसरी पूड़ी और चौथा एक डिब्बा। आपको टोपी जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाना है।
अंग गिलास जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। पहला गेंद, दूसरा पीने के पानी की बोतल, एक डिब्बा और एक स्कूल बैग। आपको गिलास जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाना है।
च दिया सलाई या माचिस की डिब्बी जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर चार वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं। पूड़ी, गेंद, पेंसिल बॉक्स और कागज़ का कोन। आपको दिया सलाई या माचिस की डिब्बी जैसी दिखने वाली वस्तु पर सही का चिन्ह लगाना है।
आओ करें। अपने परिवेश में से अलग-अलग कुछ वस्तुएँ लेकर घर, खिलौना, टावर, रोबोट, बस या अपनी पसंद की कोई अन्य वस्तु बनाइए। आप कॉपी, पुस्तक, पेंसिल का डिब्बा, पानी की बोतल, पुराने या बेकार डिब्बे, जन्मदिन की टोपी इत्यादि का भी उपयोग कर सकते हैं।
बच्चों के चार समूह बनाइए। प्रत्येक समूह को कोई एक आकृति दीजिए एवं बच्चों को अपने परिवेश से दी गई आकृति जैसी दो वस्तुएँ लाने के लिए कहिए। सभी इकट्ठी की गई वस्तुओं को कक्षा में सभी के सामने रखिए और बच्चों को अपनी वस्तुओं को साझा करने एवं अनुभव बताने के लिए कहिए कि उन्होंने उस वस्तु को क्यों चुना। पृष्ठ चौदह।
समझदार दादी। एक बार एक मेमना था। वो अपनी दादी से मिलने जा रहा था।
एक भेड़िए ने मेमने को देखा। वह उसे खाना चाहता था।
मेमना बोला,
कृपया मुझे अभी मत खाओ। मुझे पहले अपनी दादी के घर जाने दो और मोटा ताज़ा होने दो। भेड़िया बोला।
ठीक है, तुम जा सकते हो।
मेमने ने भेड़िए के विषय में अपनी दादी को सब कुछ बताया। दादी माँ को एक विचार सूझा। उसने मेमने को एक ढोलक में लिटा दिया और ढोलक को घर के लिए लुढ़का दिया।
कक्षा में कहानी को पढ़ें और बच्चों को अभिनय करने को कहें। पृष्ठ पंद्रह।
ढोलक बहुत तेज़ी से लुढ़की और भेड़िए ने उसके पीछे भागना शुरू कर दिया। भेड़िया मेमने को पकड़ नहीं सका एवं मेमना सुरक्षित अपने घर पहुँच गया।
घर पहुँचने के बाद मेमने ने कहा,
धन्यवाद दादी।
बच्चों को ढोलक के लुढ़कने के कारण खोजने दीजिए। ढोलक के आकार एवं जंगल से मेमने के घर तक ढलान वाले तल या रास्ते के संबंध पर चर्चा कीजिए। पृष्ठ सोलह।
आओ खेलें। चित्र में बच्चे कैरम का खेल खेल रहे हैं। आप भी खेलो और पता लगाओ कि गोटियों को सरकाकर गोले में कैसे डालते हैं।
यहाँ पर एक चित्र बना है जिसमें बच्चे कैरम खेल रहे हैं। उनमें से एक बच्चा कहता है,
मेरी गोटी सरकने की जगह उछल के लुढ़क गई।
दिए गए चित्र में लुढ़कने वाली वस्तुओं पर सही का चिन्ह लगाइए एवं सरकने वाली वस्तुओं पर गलत का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है जहाँ बहुत से बच्चे खेल रहे हैं। इनमें से कुछ चीज़ें सरकने वाली हैं और कुछ चीज़ें लुढ़कने वाली हैं। आपको सरकने वाली चीज़ों पर गलत का निशान लगाना है और लुढ़कने वाली वस्तुओं पर सही का चिन्ह लगाना है।
अपने आसपास से अलग-अलग वस्तुएँ इकट्ठी कीजिए एवं पता लगाइए कि वे लुढ़कती हैं या सरकती हैं। क्या आपने ऐसी वस्तुएँ भी देखी हैं जो लुढ़कती भी हैं एवं सरकती भी हैं? यदि हाँ, तो इनके विषय में कक्षा में चर्चा कीजिए।
बच्चों से परिवेश की ऐसी वस्तुओं के नाम बताने के लिए कहिए जो लुढ़कती भी हैं और सरकती भी हैं। कोई वस्तु किसी समतल या ढलान वाली जगह पर क्यों लुढ़कती है या सरकती है, इस पर बच्चों से चर्चा कीजिए।
पृष्ठ सत्रह।
सोचो और करो। पता लगाइए कि नीचे दिखाई गई वस्तुएँ लुढ़कती हैं या सरकती हैं या फिर लुढ़कती भी हैं और सरकती भी हैं। सही और गलत के चिन्ह लगाइए। यहाँ पर कुछ वस्तुओं के चित्र सूची में दिए गए हैं। ये वस्तु हैं गेंद, पेंसिल बॉक्स, किताब, नारंगी, पीने के पानी की बोतल, छोटा गिलास, चम्मच और कागज़ का कोन। आपको सही और गलत का चिन्ह लगाना है और यह बताना है कि कौन सी वस्तु लुढ़कती है, कौन सी सरकती है या कोई ऐसी वस्तु जो लुढ़कती भी है और सरकती भी है।
परियोजना कार्य। क। गत्ते के कुछ डिब्बे जैसे जूतों का डिब्बा, खाने के खाली डिब्बे, फलों के डिब्बे इत्यादि इकट्ठे कीजिए। डिब्बों का उपयोग करके अपनी मनपसंद कहानी के लिए इन डिब्बों के सामने वाले भाग को काटकर आँखें, मुँह और नाक बनाएँ। अपनी शिक्षिका अथवा अभिभावकों की सहायता से कठपुतली बनाइए एवं कक्षा में कठपुतली के कार्यक्रम का आयोजन कीजिए।
ख अलग अलग वस्तुओं की सहायता से इमारत बनाइए। पता लगाइए कि किस आकार की वस्तुएँ ऊँची और स्थिर इमारत बनाती हैं।
ग। चिकनी मिट्टी का उपयोग करते हुए विभिन्न आकार एवं वस्तुएँ बनाइए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर वैभव श्रीवास्तव और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन मयंक कुमार। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.